हेलो दोस्तों, welcome करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम THEODOLITE SURVEYING के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अब हमारे पास दो तीन बेसिक टॉपिक टॉपिक्स रह गए हैं। एक रह गया हमारे पास THEODOLITE SURVEYING, एक रह गया है टैकियोमेट्रिक SURVEYING और हमारे पास प्लान टेबल SURVEYING रह गया है। इसी के साथ जो है हमारा SURVEYING का पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आज की वीडियो में हम THEODOLITE SURVEYING का पूरा डिस्कस करेंगे। इसमें जो है THEODOLITE SURVEYING में आपको सिर्फ और सिर्फ टर्म्स के बारे में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इसमें कोई कैलकुलेशन वाला पार्ट है ही नहीं, इसीलिए आपको जो है पूरा वीडियो अच्छी तरह देखना है ताकि आपको जो है हर एक टर्म जो है THEODOLITE के लिए वो आपको अच्छी तरह समझ में आ, आ जाएगी। और अगर आपको इसी वीडियो का प्रैक्टिकल वीडियो देखना है जो मैंने साइट पे बनाया हुआ है, तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जो है प्रैक्टिकल वीडियो भी देख सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पर ये जो टर्म्स है ये अच्छी तरह देख लेना, क्योंकि वहाँ पर टर्म से ही, टर्म से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो THEODOLITE SURVEYING क्या होता है? THEodolite is an instrument which is used to measure angles both in horizontal angles and vertical angles. तो हमारे पास THEODOLITE जो होता है वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल्स दोनों को मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो अगर ये फॉर एग्जांपल हमारे पास ये ग्राउंड पे हमारे पास दो पॉइंट्स है, ग्राउंड ये हमारे पास अर्थ है, अर्थ के ऊपर हमारे पास दो पॉइंट्स है और हमारे पास यहाँ पर THEODOLITE है। तो इस THEODOLITE की वजह से हम ये जो एंगल है इन दो पॉइंट्स के बीच में ये वाला एंगल ये हम मेजर कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारे पास हॉरिजॉन्टल एंगल, हॉरिजॉन्टल एंगल। अब अगर हमारे पास अर्थ की लेवल ये है, ये हमारे पास अर्थ है और हमारा हवा में कहीं पर एक पॉइंट यहाँ है और दूसरा पॉइंट यहाँ है, तो इन दो के बीच में हमारे पास ये जो एंगल है इन दो पॉइंट्स के बीच में, ये इसे हम वर्टिकल एंगल कहेंगे। अर्थ हमारा यहाँ है और हमारे ये दो पॉइंट्स जो है एक ऊपर है एक नीचे है, तो इसको हम वर्टिकल एंगल कहते हैं। तो ये जो हमारे पास THEODOLITE होता है इससे हम हॉरिजॉन्टल एंगल्स भी मेजर कर सकते हैं और वर्टिकल एंगल्स भी मेजर कर सकते हैं। अभी तक हमने जो कंपास SURVEYING में पढ़ा था वो कंपास जो है वो सिर्फ और सिर्फ हॉरिजॉन्टल एंगल से उस हम हॉरिजॉन्टल एंगल सिर्फ हम उससे मेजर कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर THEODOLITE जो है इससे हम हॉरिजॉन्टल एंगल भी मेजर कर सकते हैं और वर्टिकल एंगल भी मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें setting of the intermediate points. Intermediate points जो है वो सेट करने के लिए भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ये आपको याद आपको जो है मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इंटरमीडिएट पॉइंट्स जब हम चेन SURVEYING में सेट करते हैं उसे क्या कहा जाता है। अगर आपको ये पॉइंट पता है तो ये आप कमेंट सेक्शन में लिखिए कि जब हम इंटरमीडिएट पॉइंट जो है सर्वे लाइन चेन लाइन में सेट करते हैं उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ये आप कमेंट सेक्शन में बताएँगे। इसके बाद laying of the traverse, traverse को ले करने के लिए हमारे पास THEODOLITE SURVEYING use होती है और इससे हम सिंपल कर्व्स जो है वो सेट कर सकते हैं by using two theodolite method. तो ये आपको याद रखना है, सिंपल कर्व्स भी हम थियोडोलाइट से ड्रा कर सकते हैं by using two theodolite method. ये पूरा रट्टा मार के इसको याद करना है क्योंकि डायरेक्टली ऐसे ऑब्जेक्टिव्स पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास टाइप्स ऑफ थियोडोलाइट। थियोडोलाइट हमारे पास दो तीन टाइप के होते हैं, एक होता है वर्नियर टाइप, एक होता है डिजिटल टाइप और एक होता है टोटल स्टेशन। टोटल स्टेशन भी आज का जो है वो थियोडोलाइट का काम भी करता है, तो ये आपको याद रखना है। एक होता है वर्नियर टाइप, डिजिटल टाइप और थियोडोलाइट टाइप। डिजिटल टाइप तो आपको पता ही होगा जो डिजिटल फॉर्मेट में हमारे पास रीडिंग्स देता है, और वर्नियर टाइप वो होता है जिसमें हमें जो है देख के स्केल्स को देख के रीडिंग्स निकालनी पड़ती है। अब देखते हैं कि ट्रांजिट थियोडोलाइट हम किसे कहते हैं। Transit theodolite is one in which line of sight can be reversed by revolving the telescope through 180 in vertical plane. तो वर्टिकल प्लेन में हम जो है मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँगा, ये हमारे पास फॉर एग्जांपल थियोडोलाइट का टेलीस्कोप है, ये आई पीस है और ये हमारे पास ऑब्जेक्टिव लेंस है। ये आई पीस वाला साइड है, ये ऑब्जेक्टिव वाला साइड है। तो हमारे पास आई पीस वाला साइड यहाँ पर है, ऑब्जेक्टिव वाला साइड यहाँ पर है। अगर हम अब इसको क्या करेंगे, वर्टिकल प्लेन में इसको मूव करेंगे, मतलब कि अब ये जो है ये हमारे पास टेलीस्कोप ऐसे है। अब हम अगर इसको रोटेट करके वर्टिकल प्लेन में रोटेट करेंगे और इसको इस साइड लेके आएँगे, मतलब इसी को रोटेट करेंगे 180 डिग्री, आई पीस इस साइड लेके आएँगे और ऑब्जेक्टिव पीस हमारा इस साइड आ जाएगा। तो इसे हम रिवर्स करेंगे, तो इसी टाइप ऑफ थियोडोलाइट को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ट्रांजिट थियोडोलाइट। मतलब कि अगर हम ऐसे वर्टिकल प्लेन में इसको मूव कर सकते हैं तो इस टाइप को कहते हैं ट्रांजिट थियोडोलाइट। मतलब कि ये इस डायरेक्शन में पहले था, अब इस डायरेक्शन में आ गया, क्योंकि हमने इसको वर्टिकल प्लेन में मूव किया। मतलब कि हमारे पास ये ऐसे था अभी, तो हमने इसको ऐसे मूव करके वापस ले आए। तो 180 डिग्री अगर हम वर्टिकल प्लेन में टेलीस्कोप को मूव कर सकते हैं तो उसे ट्रांजिट थियोडोलाइट कहा जाता है।
और एक चीज़ आपको याद रखनी है कि size of theodolite is defined by the lower graduated circle. तो हमारे पास दो ग्रेजुएटेड सर्कल्स होते हैं, एक होता है अपर ग्रेजुएटेड सर्कल, एक होता है लोअर ग्रेजुएटेड सर्कल। तो लोअर ग्रेजुएटेड सर्कल की वजह से हम देख सकते हैं कि साइज ऑफ थियोडोलाइट हमारे पास क्या होता है। इसके बाद आ जाते हैं बेसिक डेफिनेशन जो होती है थियोडोलाइट की। पहली होती है सेंटरिंग। सेंटरिंग होता है जब हम सेटिंग ऑफ द इंस्ट्रूमेंट करते हैं तो उसके बाद हम जो है स्टेशन पे इसको पूरा एक स्टेशन पे लगाते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास, ये हमारे पास थियोडोलाइट है, ये हमारे पास फॉर एग्जांपल मैं, मैंने ये दिखा दिया, ये थियोडोलाइट है। तो थियोडोलाइट को हमने जब यहाँ पर सेट किया तो इसके बाद यहाँ पर हम इसको प्लम बॉब सेट करते हैं, तो प्लम बॉब की वजह से जो है इसको ग्राउंड में सेंटर करते हैं। तो सेंटरिंग इसी को कहते हैं कि एक प्रॉपर स्टेशन पर जब थियोडोलाइट को हम सेट करते हैं उसे कहते हैं सेंटरिंग। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास, एक होता है फेज लेफ्ट, एक होता है फेज राइट। तो फेज लेफ्ट क्या होता है और फेज राइट क्या होता है ये मैं आपको सिखाने की कोशिश करूंगा। यहां पर आप देख सकते हैं, अगर हमारे पास ये मैं दिखा रहा हूं फॉर एग्जांपल, ये ऐसे इस डायरेक्शन में हमारे पास ऑब्जेक्टिव पीस है, ये आई पीस है। तो हमारे पास जो है एक होता है लोअर ग्रेजुएटेड सर्कल, ये होता है जिससे हम जो है हॉरिजॉन्टल एंगल्स मेजर करते हैं। यहाँ पर ग्रेजुएशंस होती हैं। इस स्केल से हम जो क्या, क्या कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल एंगल्स मेजर कर सकते हैं। और हमारा एक वर्टिकल एंगल्स मेजर करने के लिए इस साइड से एक स्केल होती है, तो उसे हम कहते हैं वर्टिकल सर्कल। तो वर्टिकल सर्कल अगर हमारे पास जब हम रीडिंग्स ले रहे हैं, ऑब्जेक्टिव इस साइड है और आई पीस इस साइड है, मैं आपको यहां पर दिखाऊंगा। अगर हमारे पास for example eye piece, eye piece इस साइड है, ऑब्जेक्टिव इस साइड है, और इसके पीछे वाली साइड जो है, इसके पीछे वाली साइड हमारे पास ये वर्टिकल ग्रेजुएटेड सर्कल है। मतलब कि आई पीस जब इस साइड बंदा बैठेगा, जब इस साइड बंदा बैठेगा वो आई पीस से देखेगा ऑब्जेक्टिव की तरफ, जो भी इसको यहां पर देखना होगा आई पीस से ऑब्जेक्टिव की तरफ देखेगा, तो ये वर्टिकल सर्कल जो है ये इसके बाईं तरफ होगा। जब ये इस साइड से देखेगा तो ये वाला जो है वर्टिकल सर्कल अगर ये बाईं साइड से रहेगा तो इसको कहते हैं हम फेज लेफ्ट, इसको कहते हैं फेज लेफ्ट। और फेज लेफ्ट ही जो है वो हम ज़्यादा यूज करते हैं। अगर हमारे पास वर्टिकल सर्कल लेफ्ट साइड से आता है तो उसे हम फेज लेफ्ट कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं when the vertical circle is on the left side of the observer, observer के बाएं साइड अगर जो है वर्टिकल सर्कल आएगा तो उसे हम फेज लेफ्ट कहते हैं। फेज लेफ्ट ही आपको ये याद रखना है, ज़्यादातर हम रीडिंग्स जो है वो फेज लेफ्ट पोजीशन में ही लेते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास फ़ेज़ राइट। फ़ेज़ राइट क्या होता है? When the vertical circle is on the right side of the observer. अब हम अगर अब अगर हम इसको क्या करेंगे, इसको यही ट्रांजिटिंग करेंगे, ट्रांजिट थियोडोलाइट की तरफ तरह जो है, अब आई पीस इस साइड लेके आएँगे और ऑब्जेक्टिव को इस साइड 180 डिग्री इसको रोटेट करके आई पीस को इस साइड लेके आएँगे और ऑब्जेक्टिव पीस को इस साइड लेके जाएँगे। अब बंदा इस साइड से देख रहा है, लेकिन हमारे पास ये जो वर्टिकल सर्कल है वो उसी साइड है, वो उस पीछे वाली साइड है। तो जब ये बंदा यहाँ से देखेगा तो ये ऑब्जेक्ट, ये जो ये वर्टिकल सर्कल है ये राइट साइड अब दिखेगा। अब इसके ऑब्जर्वर के राइट साइड में होगा ये वर्टिकल सर्कल। जब वर्टिकल सर्कल ऑब्जर्वर के राइट साइड में होता है तो उसे हम, हम कहते हैं राइट फ़ेज़, फ़ेज़ राइट। क्या कहते हैं? Phase right. When the vertical circle is on the right side of the observer, अगर ये वर्टिकल सर्कल जो है right side of the observer होता है उसे हम कहते हैं फ़ेज़ राइट। अगर आपको यहाँ पर फिर भी समझ में नहीं आ रहा है, आपको मैंने प्रैक्टिकल वीडियो भी बना के दी है इसमें, तो उससे आपको ये जो है ये पूरी पूरा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं लाइन ऑफ कॉलिमेशन क्या होता है। यहाँ पर कुछ और डेफिनेशंस है। ये जो है ये डेफिनेशंस का ही, डेफिनेशंस में ही आपको जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें पूछा जाए जाएगा। तो इसीलिए जो है आपको ये सारी डेफिनेशंस एक एक करके याद रखनी है। इसके बाद आ जाता है हमारे पास लाइन ऑफ कॉलिमेशन क्या होता है। लाइन ऑफ कॉलिमेशन इससे पहले भी मैंने आपको बताया है, ये डेफिनेशन सेम टू सेम वही है। It is the imaginary line passing through the intersection of the cross hair and optical centre of the objective. मैंने आपको अभी बताया यहाँ पर हमारे पास जो लेंस होती है, जो हमारे पास टेलीस्कोप होता है वो ऐसे होता है। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव होगा, यहाँ पर आई पीस होगा, आई पीस के सामने हमारे पास क्रॉस हेयर्स होते हैं। तो क्रॉस हेयर के इंटरसेक्शन से जो हमारे पास ऑब्जेक्टिव होता है, ऑब्जेक्टिव के हमारे पास ऑप्टिकल सेंटर से जो एक लाइन पास करेगी उसे हम कहते हैं लाइन ऑफ कोलिमेशन। ये आपको याद रखना है, क्रॉस हेयर के सेंटर से ऑप्टिकल सेंटर ऑफ ऑब्जेक्टिव के थ्रू जो लाइन पास करेगी उसे हम लाइन ऑफ कोलिमेशन कहते हैं। अब लाइन ऑफ साइट क्या होती है? लाइन ऑफ साइट जो होती है, लाइन ऑफ साइट जो है इन्हीं दो पॉइंट से पास करेगी, लेकिन विथ कंटिन्यूएशन इसके आगे भी जाएगी जो लाइन, उसे हम कहते हैं line of sight. A straight line along along the observer has unobstructed vision, मतलब कि अनऑब्स्ट्रक्टेड विजन जहाँ तक उसकी जाएगी तो इसी लाइन को हम क्या कहते हैं, line of sight. Line joining optical centre of the objective, optical centre of the objective to the point of intersection of the cross hair, और क्रॉस here के इंटरसेक्शन को जो ज्वाइन करेगी लाइन इन कंटिन्यूएशन, मतलब जो आगे तक भी जाएगी जहाँ तक उसको जो है कोई भी चीज़ ऑब्जर्व करनी है तो उसे हम कहते हैं line of sight. When the line while the sight while sighting a point line of sight remains horizontal then the line of sight is called as line of collimation. अगर हम जो है किसी पॉइंट को साइट कर रहे हैं और हमारी लाइन ऑफ साइट जो है वो हॉरिजॉन्टल रहेगी, प्रॉपर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में रहेगी, then it is called as line of collimation. तो इसे लाइन ऑफ कोलिमेशन कहा जाता है। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास वर्टिकल एक्सिस क्या होती है और हॉरिजॉन्टल एक्सिस क्या होती है। वर्टिकल एक्सिस क्या होती है? It is the axis about which telescope can be rotated in horizontal plane. तो ये वो एक्सिस होती है जिस एक्सिस के बेसिस पे हम जो है टेलीस्कोप को हॉरिजॉन्टल प्लेन पे मूव कर सकते हैं। मतलब क्या है, ये हमारे पास वर्टिकल एक्सिस है और ये हमारे पास टेलीस्कोप है, ये हमारे पास टेलीस्कोप है। अगर हम टेलीस्कोप को ऐसे मूव करेंगे, ये हमारे पास टेलीस्कोप है, ये वाली एक्सिस जो आपको डॉटेड एक्सिस दिख रही है ये वर्टिकल एक्सिस है। अब अगर मैं टेलीस्कोप को इसी एक्सिस के अलोंग मूव करूंगा ऐसे एक्सिस, ये हमारे पास एक्सिस है, इस एक्सिस के अलोंग में अगर मैं टेलीस्कोप को मूव कर सकता हूं तो इसे हम वर्टिकल एक्सिस कहेंगे। तो ये आपको याद रखना है, अगर हम वर्टिकल एक्सिस के अलोंग एक टेलीस्कोप को हॉरिजॉन्टल प्लेन में मूव करेंगे, देखिए ये हॉरिजॉन्टल प्लेन कौन सा है, हॉरिजॉन्टल प्लेन ये वाला प्लेन है, हॉरिजॉन्टल प्लेन ये वाला प्लेन है और वर्टिकल एक्सिस ये एक्सिस है। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन में मैं टेलीस्कोप को 180 डिग्री से मूव करा रहा हूं वर्टिकल एक्सिस के अलोंग, वर्टिकल एक्सिस के अलोंग हॉरिजॉन्टल प्लेन में मैं जो है टेलीस्कोप को मूव करा रहा हूं 180 डिग्री, तो उसे कहते हैं वर्टिकल एक्सिस। ये आपको याद रखना है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में मूव करा रहे हैं और वर्टिकल एक्सिस के अबाउट मूव करा रहे हैं, तो उसी को कहते हैं vertical axis. It is also called as azimuth axis. आपको यह भी पूछा जा सकता है कि वर्टिकल एक्सिस को और क्या नाम दिया जाता है, उसे एजीम्यूथ एक्सिस कहा जाता है। तो ये एक एक पॉइंट आपको याद रखना है। इसके बाद आ जाता है हमारे पास हॉरिजॉन्टल एक्सिस क्या होती है। तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस क्या होती है ये भी मैं आपको बताऊं। हॉरिजॉन्टल एक्सिस ऐसा ही definition, same to same definition इसका है, लेकिन यहां पर है it is the axis about which telescope can be rotated in vertical plane, मतलब कि ट्रांजिटिंग करेंगे, जो मैंने अभी आपको बताया ट्रांजिटिंग वही करेंगे इसमें। इसमें क्या है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस हमारी ये है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस ये है, और हमारे पास जो टेलीस्कोप है, टेलीस्कोप अगर हमारे पास इस डायरेक्शन में है, अब हम टेलीस्कोप को क्या करेंगे, ये हमारे पास टेलीस्कोप है इस डायरेक्शन में, अब अगर टेलीस्कोप को हम वर्टिकल प्लेन में मूव कराएंगे along the horizontal axis, vertical plane में मूव कराएंगे अलोंग द हॉरिजॉन्टल एक्सिस, तो इसे कहेंगे हम इसे कहेंगे हम, इस एक्सिस को हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस कहेंगे। तो ये आपको याद रखना है, इस एक्सिस को हॉरिजॉन्टल एक्सिस कहेंगे। अगर हम जो है टेलीस्कोप को वर्टिकल एक्सिस में मूव कराएँगे अबाउट the horizontal plane, तो इस एक्सिस को हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस कहेंगे। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। ये थोड़ा टिपिकल डेफिनेशंस होती है। It is the axis about which telescope can be rotated in vertical plane. Telescope को वर्टिकल प्लेन में मूव कराना है, बट अबाउट हॉरिजॉन्टल एक्सिस जब हम मूव कराएँगे तो उसी को हॉरिजॉन्टल एक्सिस कहा जाता है। हॉरिजॉन्टल एक्सिस को और एक नाम दिया जाता है ट्रियोनियन एक्सिस। तो ट्रियोनियन एक्सिस जो है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस का दूसरा नाम है। वर्टिकल एक्सिस का दूसरा नाम जो है एजीम्यूथल एक्सिस है। इसके बाद आ जाता है हमारे पास नेक्स्ट। नेक्स्ट होता है टेलीस्कोप नॉर्मल क्या होता है। टेलीस्कोप नॉर्मल होता है when vertical circle is on the left side of the bubble और बबल अप। मतलब कि जो हमने फेज लेफ्ट की पोजीशन बोली थी, फेज लेफ्ट में आपको मैंने बताया था कि vertical axis is on the left side, उसे हम फेज लेफ्ट कहेंगे। तो फेज लेफ्ट को ही हम टेलीस्कोप नॉर्मल भी कहते हैं। And the bubble is up, मतलब कि बबल ऊपर वाली साइड होता है। ऐसे ही होता है टेलीस्कोप इन्वर्टेड। टेलीस्कोप इन्वर्टेड जो है उसे हम फेज राइट कहेंगे। तो when vertical circle is on the right side, जब हमारे पास वर्टिकल सर्कल जो है वो राइट साइड होगा, and the bubble is down, bubble जो है वो डाउनवर्ड्स होता है। इसके बाद आ जाता है स्विंगिंग क्या होता है। नेक्स्ट है हमारे पास स्विंगिंग क्या होता है। Revolving the telescope in horizontal plane about its vertical axis. मतलब क्या हुआ, हॉरिजॉन्टल प्लेन में एक जो है टेलीस्कोप को हम मूव कराएँगे। ये हमारे पास टेलीस्कोप है, टेलीस्कोप को हम हॉरिजॉन्टल, ये हमारे पास टेलीस्कोप है, ये आपको दिख रहा है, ये टेलीस्कोप है। इसको अगर हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे मूव कराएँगे इसको हम स्विंगिंग कहते हैं। ये आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा, स्विंगिंग क्या होता है, revolving telescope in horizontal plane, revolving telescope in vertical plane. तो ये आपको याद रखना है, revolving telescope in horizontal plane, horizontal plane में मूव कराएँगे, लेकिन about vertical axis, vertical axis के अबाउट मूव कराएँगे, लेकिन हॉरिजॉन्टल प्लेन में मूव कराएँगे। I hope कि समझ में आ रहा है आपको। स्विंगिंग होता है, हर आपको एक ही चीज याद रखनी है, स्विंगिंग जो होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन के अलोंग मूव कराते हैं, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट होता है हमारे पास ट्रांजिटिंग। स्विंगिंग के बाद आप ट्रांजिटिंग देख लो। ट्रांजिटिंग होता है, अगर हम, मैंने अभी आपको बताया स्विंगिंग क्या होता है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अलोंग मूव कराना 180 डिग्री, और ट्रांजिटिंग देख लो आप यहां पर ट्रांजिटिंग क्या है। It is the operation of revolving the telescope by 180 degree in vertical plane. अगर हम वर्टिकल प्लेन में, अगर हमारे पास ये है ये हमारे पास वर्टिकल प्लेन में हम मूव करा रहे हैं। वर्टिकल प्लेन मतलब कि ये वर्टिकल है हमारा, तो यहाँ अगर हम इस डायरेक्शन में वर्टिकल प्लेन में मूव कराएँगे तो इसे हम ट्रांजिटिंग कहते हैं। ट्रांजिटिंग कहते हैं वर्टिकल प्लेन में अगर मूव कराएँगे, और स्विंगिंग कहते हैं अगर हम हॉरिजॉन्टल प्लेन के अलांग मूव कराएँगे। I hope कि आपको समझ में आ रही होंगी चीज़ें। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास लाइनिंग इन क्या होता है। It is the process of establishing the intermediate points with the help of theodolite on a straight line whose ends are intervisible. मतलब क्या है इसका, क्या हमें सर्वे करनी है, यहाँ से यहाँ तक हमें सर्वे कर लिए हैं, लेकिन हमें जो है ये स्ट्रेट लाइन पे और पॉइंट्स देखने हैं, इंटरमीडिएट पॉइंट्स देखने हैं, ये एक दो पॉइंट्स देखने हैं ताकि हम जो है सर्वेइंग करने में आसानी हो जाए। तो ये इंटरमीडिएट पॉइंट्स देखने के लिए जो है इसे हम कहते हैं लाइनिंग इन। क्या कहते हैं? लाइनिंग इन कहते हैं अगर हम इंटरमीडिएट पॉइंट्स देखते हैं। और अगर हमारे पास जो है स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट जो है इंटरविजिबल होने चाहिए, मतलब ये इससे हमें ये दिखना चाहिए और इससे ये दिखना चाहिए। जब हमारे पास एंड वाले पॉइंट्स इंटरविजिबल होते हैं उसे हम कहते हैं लाइनिंग इन। और अगर हमारे पास end points are not intervisible, अगर हमारे पास एंड पॉइंट्स इंटरविजिबल नहीं है फिर भी हम जो है इंटरमीडिएट पॉइंट्स को लोकेट करते हैं, उसे कहते हैं बैलेंसिंग इन। ये आपको याद रखना है, लाइनिंग इन के केस में हमारे पास जो है हम इंटरमीडिएट पॉइंट्स लोकेट करते हैं, लेकिन हमारे पास एंड इंटरविजिबल होते हैं। और बैलेंसिंग इन के केस में हमारे पास क्या होता है, हमारे पास एंड पॉइंट्स जो है वो इंटरविजिबल नहीं होते हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। और कमेंट सेक्शन में आप ये भी बताइए मुझे कि अगर हम जो है चैन SURVEYING में इंटरविजिबल पॉइंट्स को देखते हैं तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं। ये अगर आपको पता है तो ये आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि इसका आंसर क्या है। नेक्स्ट है हमारे पास डबल साइटिंग क्या होती है। डबल साइटिंग होती है अगर हमने कोई एंगल जो है वो मेजर किया with the help of theodolite, तो अगर हम दोनों टाइप की कंडीशंस में उसे उस एंगल को देख रहे हैं तो उसे कहते हैं डबल सेंटरिंग या फिर डबल साइटिंग। मतलब क्या है हमारे पास टेलीस्कोप हम या तो नॉर्मल कंडीशन में रख सकते हैं, नॉर्मल कंडीशन मैंने आपको बता दिया फेज लेफ्ट कंडीशन में होता है, और इन्वर्टेड कंडीशन मैंने आपको बता दिया कि फेज राइट कंडीशन में है। अगर हम फेज लेफ्ट कंडीशन में भी एक एंगल को देखेंगे और फेज राइट कंडीशन में भी एक एंगल को देखेंगे, उसे हम डबल साइटिंग कहते हैं। I hope कि आपको चीज़ें समझ में आ रही है। It is in this process horizontal and vertical angles are measured twice, मतलब कि कोई भी एंगल जो है वो हम उसकी रीडिंग दो बार लेते हैं, एक नॉर्मल कंडीशन में लेते हैं फेज लेफ्ट कंडीशन में, एक इन्वर्टेड कंडीशन में लेते हैं फेज राइट कंडीशन में। तो यहाँ पर मैंने आपको ट्रांजिटिंग बता दिया था अभी। ट्रांजिटिंग होता है जब हम टेलीस्कोप को वर्टिकल प्लेन के अबाउट वर्टिकल प्लेन में मूव कराते हैं अबाउट हॉरिजॉन्टल एक्सीज। तो ट्रांजिटिंग जो होता है इसे हम प्लंजिंग या फिर रिवर्सिंग भी कह सकते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। ट्रांजिटिंग की दो और नेम्स होते हैं, प्लंजिंग एंड रिवर्सिंग। इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास छोटा सा टॉपिक रह गया है, temporary adjustment of the theodolite. ये तो हर एक चीज़ हर एक बंदे को पता होना चाहिए। पहले हम सेटअप करते हैं, फिर हम सेंटरिंग करते हैं, फिर हम लेवलिंग करते हैं, फिर focusing of the eye piece और फोकसिंग ऑफ द ऑब्जेक्टिव, या फिर इन दोनों को कहते हैं हम elimination of elimination of parallax, elimination of parallax. अगर आपने इन दोनों को एलिमिनेशन ऑफ पैरेलैक्स भी कहा जाता है। इसके बाद आ जाते हैं permanent adjustment of the theodolite में आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक होता है प्लेट लेवल टेस्ट, इससे हम adjustment of the plate level करते हैं। प्लेट लेवल को एडजस्ट करने के लिए हम प्लेट लेवल टेस्ट करते हैं परमानेंट एडजस्टमेंट के केस में। क्रॉस हेयर टेस्ट होता है जिसे हम लाइन ऑफ साइट को एडजस्ट करते हैं। स्पायर टेस्ट ये ज़्यादातर पूछा जाता है, स्पायर टेस्ट होता है। स्पायर टेस्ट जो है adjustment of the horizontal axis के लिए होता है। इसी के साथ वर्टिकल आर्क टेस्ट होता है। वर्टिकल आर्क टेस्ट जो है adjustment of the vertical index frame and altitude bubble. Vertical index frame और अल्टीट्यूड बबल को एडजस्ट करने के लिए हम वर्टिकल आर्क टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है परमानेंट एडजस्टमेंट में क्या-क्या करते हैं और टेम्परेरी एडजस्टमेंट में क्या-क्या किया जाता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है which one is not the permanent adjustment. तो परमानेंट एडजस्टमेंट में तीन लिखेगा, एक लिखेगा टेम्परेरी एडजस्टमेंट का केस। तो वो आपको याद रखना है कि टेम्परेरी एडजस्टमेंट क्या-क्या होती है और परमानेंट एडजस्टमेंट क्या-क्या होती है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Civil Engineer FBH को। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching the video.